गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, हमारा लेसन चल रहा है बस के नीचे बाघ। आज हमने इसमें से कुछ vakya prayog लिए हैं। vakya prayog मतलब कुछ शब्द दिए हैं हमने, उनको लेकर आपको वाक्य बनाने हैं। तो मैंने ये काम किया है, आप देखेंगे, मैं पढ़ के सुनाती हूँ। सबसे पहला शब्द हमने लिया है जंगल। इसका वाक्य बनाया है, शेर जंगल में रहता था। जैसे कोई स्टोरी चलती है तो स्टोरी शुरू होती है, शेर था एक, तो दूसरा वाक्य बनाएंगे उसके लिए, शेर जंगल में रहता था। इसी तरह अगला वर्ड है हमारे लेसन में आया है बाघ। बच्चों, इसमें सारे शब्द जो हैं मैंने बस के नीचे बाघ वाले लेसन से ही लिए हैं, उसी के अनुसार इसके वाक्य बनाए गए हैं। दूसरा वर्ड बाघ है, इसका वाक्य बनाया मैंने, बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु है। बच्चों, हमारी कुछ राष्ट्रीय प्रतीक होते हैं, राष्ट्रीय चीज़ें होती हैं, जैसे राष्ट्रीय झंडा है हमारा तिरंगा, जैसे हमारा राष्ट्रीय पक्षी है मोर, इसी तरह बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु है। तो इस वाक्य से आपकी नॉलेज भी बढ़ेगी, ज्ञान भी बढ़ेगा, जीके भी बढ़ेगी कि बाघ हमारा राष्ट्रीय पशु है। इसके अगला शब्द है बच्चों बस। बहुत सिंपल वर्ड है। हम बस में बैठकर पिकनिक गए। अक्सर हम जाते हैं पिकनिक, कभी गाड़ी में बैठकर, कभी ट्रेन में बैठ के, तो हम बस में बैठकर पिकनिक गए। अगला वर्ड है बच्चों आवाज़। इसका मैंने वाक्य लिखा है, इंजन में से घर घर की आवाज़ आ रही थी। इन बस के इंजन में से आती है ना, किसी भी इंजन में से आती है, वैसे बस का हो, ट्रक का हो, जीप का हो, थोड़ी आवाज़ घर घर की आती है। अगला वाक्य है, अगला शब्द है बच्चों भीतर। बाघ का बच्चा बस के भीतर चला गया, यानी बाघ का बच्चा। सीढ़ी का वाक्य में हमने लिखा है बच्चों, हम छत पर जाने के लिए सीढ़ियों का इस्तेमाल करते हैं। घर में जो जीने होते हैं उनका इस्तेमाल करते हैं हम छत पर जाने के लिए। अगला वाक्य है खेलते खेलते। खेलते खेलते बाघ का बच्चा सड़क पर आ गया। बाघ का बच्चा खेलते खेलते सड़क पर आ गया। दुबक कर बाघ का बच्चा डर कर बस के नीचे दुबक गया, या ऐसे भी कह सकते हैं दुबक कर बैठ गया। इसको ऐसे भी कह सकते हैं दुबक कर बैठ गया। बाघ का बच्चा डर कर बस के नीचे दुबक कर बैठ गया या दुबक गया, ये भी ठीक है। तो बच्चों, इन सेंटेंसेस को आप, इन वाक्यों को आप पढ़ेंगे, समझेंगे और अपनी कॉपी में लिखेंगे। बच्चों, आपके टेस्ट चल रहे हैं, इसलिए आपको थोड़ा ही काम दिया जा रहा है। थैंक यू बच्चों, ओके।